नमस्कार स्वागत आप सभी का मैं हूँ हमानशो और आप देख रहे हैं हलचल इंडिया बेबाग खबर तेज असर आज ये नदर डालते हैं आज की खबरों पर सचिन निवासी गुरुगराम की हत्या में वांचित दोन बदमाश थे बदमाशों के पास से दो अबैद पिश्टल मैगजिन सही तर तीन राउंड परामत के गए हैं सुनाक्ष तिंग्स हैक पुलिस अदिक्षक नहों ने जानकारी देते हैं बताया कि 29 अप्रेल 2024 की रात को स्तियफ और काउंटर इंटरिजन्स दिल्ली की टीम ने करीब एक माहा पहले सचिन निवासी गुरुगराम की हत्या में वांचित अपरादी रोहित और प्रमीन दोनों को गुप्त सूचन के आधार पर तावड नुह रोड पर गाउं पला पहाड़ी के पास मुटफेड के बाद कावो किया है दिल्ली की भी हमारी काउंटरिंटिलिजन्स की टीम थी तो उन्हीं गुप्त सूचना पर प्राप थी की हमारे पास तावडु old तो हमारी पुलिस की टीम बुल हूच ज्याकेट में उनको इनकी धाराम के लिए वहां पर गई थी जसम्में उन्होंने भी पुलिस को देखके पुलिस की गाड़ी को देखके उन्होंने राउंस फायर किये लगवग 10 राउंड उनकी तरफ से फायर हुए है बचाओ में फिर पुलिस ने भी और उनको पकड़ने के लिए पुलिस ने भी फिर फायर किया लगवग 15 राउंड फायर किये जिस दोरान उ उन दो अपराधियों के पैर पे गोली लग गई है, तो फाइनली अभी उने मतलब काबू में ले लिया गया है, उनके पास से दो असलहे और तीन राउंड के करीब गोलियां पे बरामद हुई है, अभी उन्हें नलड अस्पिताल में भरती कराया गया है, और फाइनली फिर उसके बाद उनके थोड़ा ठीक होने पे उनके और आगे की पूछताच की जाएगी, अपराधियों के नाम तो अभी हम डिस्प्लोज नहीं कर सकते हैं, इन्वेस्टिकेशन का विशह है, बाकी उनके ओपर केस दर्श था, वो लो भागे हुए थे वहां से, तो वो फरारी जो पूछताच होगी, उस पूछताच के अधार पर जो भी जानकारी सामने आएगी, उसके बेसिस पर ही हम इस सवान का जवाब देपाएंगे। इस चीज की अभी कोई पुष्टी नहीं हुई है, ऐसा सुनने में आया है, जैसा मैंने आपको बताया कि एक बार फर्दर उनसे जो आगे की पूछताच होगी, उसमें जो जानकारी निकल के आएगी, उस ही के बेसिस पर हम इस बारे में कुछ कह पाएंगे। अभी बस उन्हें जो मुकदमा है, जो अभी रहोतक में जो घटना हुई थी, उसके संबन में ही उन्हें कि रफतार किया गया है, बाकी आगे जो फर्दर पूछताच होगी, उसमें उनके जिस भी केस से रिलेटेड अगर कोई डिटेल्स आते हैं, तो उसके अनुसार प्र झाल